सब्सक्राइब बात करेंगे सुनाटा सोफ़एर लिमिटेड जो की आई-टी कंपनी है और काफी जबरदस तुछाल पर है अगर बात करें आई-टी की पूरी इंडस्ट्री की तो आप खुद देख सकते हैं कि लो जो बिल्कुल बोटम पे हुआ करते थी आज वो टोटली पीक पर है काफी काफी एफेक्टिव हुआ है आई-टी कंपनियों के लिए इस पैड़ामिक में तो अगर इंडस्ट्री की बात करें फार्मसेटिकल कंपनिया काफी जबरदस तुछाल पर है इस पैड़ामिक में तो दोनों सेक्टर काफी ऊपर एट पेजन नजर आ रहे इस बात करते हैं सोनाटा सोफ्टेर की आज की हाई की 612 रुपे 75 पैसे आज का आई है और इसके आज की लो की बात करें 560 रुपे 5 पैसे इसका आज का लो है बात करें 634 रुपे इसका बाउनुविक लो है जो गई ओल्मॉस्ट जो की 3-4 गोना इसने मार्केट में जंप क और काफी पैठर चीजें नजर आ रही हैं सोनाटा सोफ्टेर में अपार्ट इसके आरेशिस की बाथ करें आठ स्ट्रेंट हैं आपने तीन वीकने से तीन ऑपरचुनटी से एक त्रेट नजर आ रहा है जो कई अगर बात पे पे राइशिंग नेट काश लॉँड काश फोम सबसे बड़ी चीज यहां पर देखने को मिल रही है कि कंपनी के पर जो काफी लो है कंपनी इसके अलावा अगर बात करें इसके त्रेट की एक ही त्रेट इसमें नजर आ रहा है तो चीजे काफी बेटर है तो वीकनेस की बात करते है नेगेटिव ब्रेक्टाउन फर्स सपोर्ट मिचल फंड नहीं आपर जो लास्ट पाटर में शेयर वर्डिंग डिक्रीज की है हाई वोल्यूम टोप लूजर अपार्ट फूम डेट अगर ऑपर चुटीज की बात करें तो ब्रोकर इसका लास्ट त्री अपार्ट फूम डेट आज की बात करें तो जो की काफी मोटी सेलिंग याप आपको देखने को मिली है इसके अलावा अगर बात करें इसके जो एट पेजन्ट जो सेंटिमेंट की तो चीजें टोटली टोटली सुनाटा सॉफ्टेयर के फेवर में है 100% पाय करने का सेंटिम मिस कर जाएंगे अपार्ट फूम डेट अगर इसके फैनेशल की बात करें तो इसका फैनेशल जो मार्च का प्वार्ट जो रिजल्ट है वो अलड़ी आ चुका है अफ्कोर्स जो की यहां पर डेकलाइन हुआ है इसके बात करें यहां पर आपको देखने को मिल रहा है पार्फिट्व प्रीट्व आनिंग में करें जो इसमें प्रोमोटर होल्डिंग अगर 16 whe फरहें करें तो आप जीन सेवियें पर फोरेंग्स कि नेट्वमट करें प्रोम्रेस की बाद सुक economically यहांपर 12% यहांपर domestic investors की holding public holding काफी बड़ी है 43.69% यहांपर public holding है apart from that अगर बात करें यहांपर others जो की हो सकता है mutual fund का part भी हो यहांपर 1.2% यहांपर जो की others की holding है so guys apart from that अगर बात करें mutual fund की तो mutual fund ने जो December quarter में 1.47% जो की holding decrease की है and apart from that foreign investors की बात करें तो अच्छा कासा यहांपर increment देखने को मिल रहा है 1.94% so guys इसके अलावा of course जो की इसका result अलड़ी आ चुका है Sonata Software Q4 results profit rises 34% to Rs. 83 so guys काफी बड़ी news है Pune mid-size IT services provider Sonata Software has reported a profit after tax of Rs. 83.1 crore for the quarter ended March 31st up 34% over the corresponding quarter last year it posted revenue of Rs. 1075.7 crore up 16% of this Rs. 319 crore was from international IT services and the remaining was from its domestic production business so guys यह जो and apart from that the company reported a net profit of Rs. 244 crore down 12% so guys यह इसका result अभी ओरड़ी आ चुका है Sonata Software का so guys इसके अलावा एक बड़ी news यह है कि guys यह जो की of course जो की इन्होंने जो a dividend है वो अप्रूव कर दिया है जो की काफी बड़ी news है जो की recommend किया गया है वो dividend कितने का है वो हम देखते है Sonata Software has informed BSE that the board of director of the companies at its meeting held on 12th May 2021 Inter Alia has recommended a final dividend of Rs. 10 per equity share it means 1000 on per on par value Rs. 1 for the financial year ended March 31st 2021 and the final dividend is payable subject to the approval of shareholders or at the forthcoming annual general meeting ASEM the dividend subject to the approval of shareholders will be dispatched created within 30 days from the date of annual general meeting so guys जैसे ही जो ASEM होता है उसके within next 30 days में यह payment की जाएगी जो की यह काफी बड़ी news है 10 रुपे जो की final dividend इसने डिक्लेर किया चीज़े काफी better है अगर बात करें तो कई अभी caution बनता है कि Sonata Software को ad present लेना चाहिए या नहीं जो नीचे के of course जो कि मैं यहीं suggest करूंगा कि जो नीचे के जो पाहर है ओलड़ी जो की invest कर चुके है जो नीचे जिनोंने करेदा at least आदा at least आदा amount book करना चाहिए इतना profit तो at least निकाल लेना चाहिए क्योंकि market का कोई वरोसा नहीं है कब crash हो जाए कोई भी वरोसा नहीं है सकते हैं बट हो सकता है कि जैसे ही यह डिविडेंट की जो डेट और अरांस हो सकता है यह उपर चला जाए और एक अच्छा खासा इवन आपको profit भी दे दे बट मार्केट साथ में market को भी नहीं कर सकते तो market को भी द्यार में रखना होगा so once again thanks a lot for watching this video so please take care and please like comment share and subscribe thank you take care